दोस्तों, आज के इस वीडियो में importance of safety, types of safety, workshop safety, personal safety और machine safety के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। दोस्तों, वर्कशॉप में कार्य करते समय प्रत्येक श्रमिक को अपने बचाव का ध्यान रखना चाहिए। सावधानी हटी और दुर्घटना हुई, इसे प्रत्येक श्रमिक को सदैव याद रखना चाहिए। एक छोटी सी असावधानी बहुत बड़ी दुर्घटना का कारण बन सकती है। इससे मशीन को हानि पहुंच सकती है, उत्पादन पर असर पड़ सकता है और कभी-कभी श्रमिक की जान का भी खतरा हो जाता है। इस प्रकार वर्कशॉप में सावधानी का बहुत बड़ा महत्व है। दोस्तों, आमतौर पर दुर्घटनाएं नहीं होती है, उसके पीछे कुछ कारण होते हैं। अगर उस कारण से हम बचे तो दुर्घटना कभी नहीं हो सकती। वर्कशॉप में जो safety है उसको तीन तरीके से तरीके से कैटेगराइज किया गया है। सबसे पहला है जनरल safety, दूसरा personal safety और तीसरा machine safety. इन तीन तरीके से safety को कैटेगराइज किया गया है। सबसे पहले हम जानेंगे जनरल safety. इसमें कौन से कौन से नियम को फॉलो करना है, इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। सबसे पहला है, हमेशा फर्श और गैंगवे को क्लीन और क्लियर रखें, क्योंकि हमें इसमें काम करना होता है और चलना फिरना होता है, इसीलिए हमेशा इसको साफ सुथरा रखना चाहिए। वर्कशॉप में कभी भी दौड़ नहीं लगाना चाहिए, सावधानी पूर्वक ही चलना चाहिए। चालू हालात में मशीन को छोड़कर कहीं भी आपको घूमने के लिए नहीं जाना है। हमेशा मशीन को बंद करके ही आपको मशीन को छोड़ना चाहिए। किसी भी उपकरण मशीन को ना छुए जब तक कि आपको उसको चलाने के लिए अधिकृत नहीं किया गया हो। ऐसा करने से आप हमेशा दुर्घटना हो जाती है। हमेशा लटके हुए भार के नीचे से ना चले। जो हैंगिंग लोड होता है उसके नीचे से आपको कभी भी चलना नहीं है, उसके आजू बाजू से ही चलना है। कार्य करते समय कोई भी प्रैक्टिकल जोक्स आपको करना नहीं है, हमेशा इस बात को ध्यान रखना चाहिए।
जॉब के लिए सही और उपयुक्त टूल का ही प्रयोग करना चाहिए। अगर आप सही और उपयुक्त टूल का प्रयोग नहीं करते तो उससे एक्सीडेंट हो जाते हैं। इसलिए आपको सही और उपयुक्त टूल्स का ही प्रयोग करना चाहिए। हमेशा काम होने के बाद टूल को सही स्थान पर रखना चाहिए, क्योंकि ढूँढने में आसानी हो जाती है। इसीलिए काम होने के बाद तुरंत उसको सही उसके पोजीशन में रखना चाहिए। फैले हुए तेल को हमेशा साफ करना चाहिए, क्योंकि उसमें आपको चलना होता है, इसलिए स्लिप होने का चांसेस होता है, इसलिए फैले हुए तेल को तुरंत ही पोंछ लेना चाहिए। घिसे हुए टूल्स या टूटे हुए टूल्स को प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। कंप्रेस एयर को अपनी तरफ या अपने साथी की तरफ नहीं डालना चाहिए, इससे एक्सीडेंट का बढ़ावा मिल जाता है। हमेशा यह सुनिश्चित कर ले कि वर्कशॉप में पर्याप्त मात्रा में रोशनी है या नहीं। हमेशा वर्कशॉप में ज़्यादा रोशनी चाहिए, चारों तरफ से रोशनी आनी चाहिए। मशीन को तभी साफ करें जब मशीन बंद स्थिति में हो। हमेशा ये बात ध्यान में रखना चाहिए, मशीन की साफ सफाई करते समय मशीन हमेशा बंद होनी चाहिए। जो चिप्स होते हैं, कटिंग चिप्स या छिलन, उसको हमेशा साफ करना चाहिए और साफ करने के लिए हमेशा ब्रश का उपयोग करना चाहिए। अगर आप ब्रश का प्रयोग नहीं करते तो उसमें अपने हाथों को इंजरी हो सकती है, इसलिए ब्रश का ही प्रयोग करना चाहिए। मशीन को चालू करने से पूर्ण उसकी पूरी की पूरी जानकारी हासिल करनी चाहिए। आधी अधूरी जानकारी से अगर आप मशीन को ऑपरेट करते हो तो उससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। इसीलिए आपको कभी भी मशीन को ऑपरेट करते समय उसकी पूरी जानकारी लेना चाहिए। दोस्तों, इस तरह से ये जनरल safety है जो वर्कशॉप में आपको फॉलो करना होता है। इसके बाद आप देखते हैं personal safety. Personal safety में कौन सी कौन सी बातें आती है वो हमेशा आप याद रखना चाहिए। दोस्तों, आप अगर नए हो, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। सबसे पहले जानते हैं personal safety में क्या आता है। हमेशा एक पीस वाला ओवरऑल या बॉयलर सूट को अपनाना चाहिए, उसी को पहनना चाहिए। जो वन पीस बॉयलर सूट या एप्रन होता है उसी को हमेशा पहनना चाहिए। बॉयलर सूट के या एप्रन के हमेशा पूरे के पूरे बटन लगा देना चाहिए।
workshop में काम करते समय टाई या स्कार्फ का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। इसीलिए workshop में काम करते समय टाई या स्कार्फ का प्रयोग कभी ना करें। हमेशा कोहनी के ऊपर तक अपने बाहें रोल करें। उसको हमेशा जब भी आप काम करते हो, आपका फ्लू फुल स्लीव का शर्ट है तो उसको कोहनी तक आप ज़रूर मोड़ें। workshop में कार्य करते समय हमेशा safety शूज का ही प्रयोग करें। अगर आपके बाल बड़े हो तो उसको काट लें। workshop में कार्य करते समय अंगूठी, चैन, घड़ी इस प्रकार के कोई भी चीज़ का प्रयोग ना करें, इससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। मशीन में काम करते समय कभी झुककर काम नहीं करना चाहिए। हमेशा ये बात ध्यान में रखना चाहिए, मशीन में काम करते समय कभी भी झुककर काम नहीं करना चाहिए। कूलेंट से कभी भी हाथ को साफ नहीं करना चाहिए। जो मशीन में हम कूलेंट का प्रयोग करते हैं उससे कभी भी हाथों को साफ नहीं करना चाहिए। चलती हुई मशीन से गार्ड को अलग नहीं करना है। अगर आपकी मशीन चालू है तो उसमें जो safety गार्ड होते हैं उसको कभी भी दूर ना करें। टूटे हुए जो टूल्स होते हैं या चिप्स होते हैं उसको प्रयोग कभी ना करें, उससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ जाता है। मशीन को चालू तब तक ना करें जब तक वर्क पीस मजबूती से ना पकड़ा हो, फीड न्यूट्रल में ना हो या कार्य करने का क्षेत्र आपका साफ सुथरा ना हो, तब तक आपको मशीन को ऑपरेट नहीं करना है। जब मशीन गति में हो तब उस समय फ्लेक्स और होल्डिंग डिवाइस को कभी भी एडजस्ट नहीं करना है। जब आपकी मशीन चालू होती है उस वक्त आपको जो होल्डिंग डिवाइस होते हैं, क्लैम्प्स होते हैं, उसको कभी भी एडजस्ट नहीं करना है। गीले हाथों से कभी भी मशीन इलेक्ट्रिकल पार्ट्स को नहीं छूना है। हमेशा बात ध्यान में रखिए कि गीले हाथों से कोई भी जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स होते हैं उसको ना छेड़े।
खराब उपकरण जो होते हैं विद्युत के, उसका कभी भी प्रयोग नहीं करना है। इससे इलेक्ट्रिकल शॉक लग सकता है, इसलिए इससे बचना चाहिए। यह सुनिश्चित कर ले कि विद्युत के कनेक्शन अधिकृत Electrician द्वारा किए ही हो। आपको हमेशा ये बात ध्यान में रखना चाहिए workshop में कि जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन होते हैं वो Electrician द्वारा ही चेक कर लेना चाहिए। अपने कार्य पर ध्यान रखें, हमेशा अपने कार्य पर आपको फोकस करना है और शांत प्रवृत्ति से काम करना है। व्यवस्थित रूप से कार्य करें। अपना कार्य करते समय दूसरे से बातचीत ना करें। हमेशा ये बात ध्यान में रखिए कि जब भी आप मशीन को ऑपरेट करते हो या काम कर रहे हो workshop में, तब दूसरों से बातचीत नहीं करना है। हमेशा आपका साथी अगर काम करता हो तो उसका ध्यान ना तोड़े, उसको सही तरीके से काम करने दे या उसको डिस्टर्ब ना करे। चलती हुई मशीन को हाथ से रोकने की कोशिश कभी नहीं करना चाहिए। हमेशा ये बात ध्यान रखना चाहिए कि चलती हुई मशीन को हाथ से रोकने की कोशिश कभी नहीं करना चाहिए। इस तरह से ये हमारे personal safety हो गए दोस्तों, इनको आपको पूरा फॉलो करना है। अब आखिरी में देखते हैं machine safety. इसमें कौन सी कौन सी बातें ध्यान में रखना चाहिए, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। यदि कुछ गलत हो जाए तो सबसे पहले मशीन की स्विच को तुरंत ऑफ कर देना चाहिए। मशीन में काम करते समय अगर कुछ गलत हो गया तो सबसे पहले आपको मेन स्विच ऑफ करना है। हमेशा मशीन को साफ सुथरा ही रखना चाहिए। जब भी आपका काम पूरा हो तो मशीन को साफ सुथरा रखना चाहिए और उसको आइलिंग वगैरह देना चाहिए। घिसे हुए या क्षतिग्रस्त जो होल्डिंग डिवाइस होते हैं जिसमें नट बोल्ट का प्रयोग होता है, उसको हमेशा तुरंत ही बदलना चाहिए, जिससे एक्सीडेंट का खतरा टल सके। मशीन को चलाने की कोशिश ना करें जब तक कि आपको सही तरीके से चलाना नहीं आता। ये बात हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि जब तक आपको मशीन को सही तरीका ऑपरेट करने का मालूम ना हो तब तक उसको नहीं चलाना चाहिए। Workshop में जो टूल्स होते हैं उसको काम करते समय कभी भी पावर टूल को ऑपरेट नहीं करना है। काम करने के स्थिति में कभी भी उसको ऑपरेट एडजस्ट नहीं करना है और ऑपरेट भी नहीं करना है।
मशीन की गति बदलने से पूर्व उसको बदल, उसको स्विच ऑफ कर देना चाहिए। जबकि आप, जब भी आपको मशीन की गति बदलना है, चेंज करना है, तो हमेशा आप करके ही उसकी गति बदलनी चाहिए। स्विच ऑफ करने के बाद ही ऑटोमेटिक फीड को अलग करें। हमेशा मशीन की ऑयल लेवल चेक करते रहिएगा। ये बात ध्यान में रखना चाहिए कि जो मशीन में ऑयल लेवल होती है हमेशा चेक करना चाहिए। कभी भी मशीन चालू न करें जब तक कि उस पर सुरक्षा गार्ड सही तरीके से फिट ना हो। हमेशा ये बात ध्यान में रखना चाहिए कि जो भी मूविंग पार्ट होते हैं उसमें safety गार्ड होना चाहिए। जब तक safety गार्ड लगा नहीं हो तब तक आपको मशीन को ऑपरेट नहीं करना चाहिए। मशीन रोकने के बाद ही उसका मेजरमेंट लेना चाहिए, यही सही तरीका है। जब भी आप मेजरमेंट लेना चाहते हो तो सबसे पहले मशीन को बंद करें और उसके बाद ही उसका मेजरमेंट लें। जब भी आपको भारी सामान चढ़ाना हो, उतारना हो या इधर से उधर लेके जाना हो तो उस वक्त वुडन के जो फ्लैंक्स होते हैं उसका ही प्रयोग करना चाहिए। इस तरह से हमारे ये machine safety है। दोस्तों, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। Thank you.